गुरुजी नमस्कार नमस्कार गुरुजी जैसे लाइस्टाइल की बाते चल रही है तो मेरा कोश्चन भी कुछ उससे रेलेटिड ही है जो अभी बात की की कंप्यूटर मोबाइल का यूज ज्यादा होता है और उससे आइस प्रोब्लम काफी हो चुकी है चश्मा लग गया जैसे अभी आपने जिकर किया तो क्या इसे नैचरली रिकावर किया जा सकता है तो कुछ तरीका बताएं इसका ले हां बिल्कुल नैचरली तरीके से काफी हटाए जा सकते हैं हमारे ख्याल से जिन विटामिन्स की जुरूरत है एक तो वह विटामिन्स नैचरली तरीके से लिये जाएं आम तोर पर एक धारना है कि उसका असलियत में पता नहीं कितना सच है कि अगर हरी मेरी जो मीठी है उसको अगर खाने में एड कर लिया जाए औ और वाकिंग जो है उसको योगिंग में बदल लिया जाए तो काफी हद तक बॉड़ी फैट उडेंगे और मसल थोड़े से अगर आपके आजाएं तो मसल जो है वो आपके फिर आंखों तक भी असर करेंगे यानि वो फैट को खाएंगे सासाथ बीमारियां भी खतम होंगी और खान पान में जुरूर एड़ करें जिससे आँखों की रोशनी बढ़े और यह जुरूर है कि जब पढ़ रहे हैं कुछ दिरा पढ़ रहे हैं लगातार पास निगा में पर मानना यह होता है कि 10 मिंट बाद चलो कम से कम आप कुछ देर के लिए कुछ मीटर मालो आई इ ही रहता है और दीरे दीरे रिकवर होना शुरूर हो जाता है पर जो आप में बीमारियां हैं वो भी कारण बनती है निगा का और यह लेंस जो लगें ज्यादा जैसे आपने बोला लगातर चैटिंग सर्चिंग से लगातार यह जो आप रजाई में बैठके फोन देखते है हैं अकेले-अकेले में मगाता से डरते हुते हुए कि उनको पता नहीं चलने देना उससे दशा हुआ अपनी आउंखों से नहीं कि कहीं ओना चली जए लेकिन अपर रवाई करते जवान उमर ऐसी होती है तब किसको फिक्र होता है लेकिन जब चश्में मोटे-मोटा चड़ ऄड़ो और जैसे बताया घूम रहे हो उसको जोगिंग में यानी थोड़ा-फोड़ा भागना पहले जोगिंग करें पाँसात मिर्ट और उसके बाद पेहले अराम से तेज स्लो गुमें फिर तेज गुमें फिर जोगिंग करें और उसको थोड़ा लंबे टाइम के लिए करें सुबा शाम नियम बना लें तो जकीनन जैसे जैसे एक्सरसाइज करते जाएंगे तो रिवर्स जुरूर होगा हमने ये देखा हुआ रजमाया हुआ है